हर बार की तरह इस बार भी सावन की शुरुआत से ही कांवड़ियों का उत्पात जारी है। मामूली बात पर लोगों को पीटना और उनकी गाड़ियों को नुकसान पहुंचाना जैसे कांवड़ियों का एक नियम सा बन गया है। सड़कों पर उत्पात मचाते इन कांवड़ियों को पुलिस और कानून का कोई डर नहीं है। हद तो तब हो गई जब कांवड़ियों की भीड़ ने यूपी पुलिस की गाड़ी पर ही हमला बोल दिया। अब आपको बताते हैं आखिर कांवड़ियों का गुस्सा यूपी पुलिस की इस गाड़ी पर क्यों फूटा। बताया जा रहा है कि यूपी पुलिस की एक गाड़ी ने कांवड़ियों को बस पीछे से हल्का सा टच कर दिया था। बस इस बात पर ही वहां से गुजर रहे कांवड़ियों का गुस्सा यूपी पुलिस की इस गाड़ी पर फूट पड़ा। कांवड़िए इस कदर आक्रोशित हो गए कि उन्होंने पुलिस की बोलेरो गाड़ी में पहले जमकर तोड़फोड़ की और फिर उसे बीच सड़क पर पलट दिया। कांवड़ियों की इस हरकत पर पुलिस से लेकर प्रशासन तक की हिम्मत नहीं हुई कि वो इन भोलों को कानून अपने हाथ में लेने से रोक सके। जब से सावन की शुरुआत हुई है तब से लेकर अब तक कांवड़ियों के हुड़दंग के ऐसे कई केस सामने आ चुके हैं। अभी हाल ही में कांवड़ियों ने हरिद्वार में एक बैटरी रिक्शा चालक की गाड़ी से पहले तोड़फोड़ की और फिर उसे नदी में बहा दिया। खैर, सावन का ये पावन महीना भगवान शिव को समर्पित है। ऐसे में भोलों से उम्मीद की जाती है कि वो इस तरह की कोई हरकत ना करे जिससे कि शिव भक्तों को शर्मिंदगी का सामना करना पड़े।